मैनपुरी में सीएम योगी की रैली, पूरे जिले में बंद रहेंगे स्कूल, आखिर क्यों जारी हुआ ऐसा फरमान? उत्तर प्रदेश के मैनपुरी लोकसभा सीट पर उपचुनाव के लिए प्रचार का दौर जारी है। बीजेपी प्रत्याशी के प्रचार के लिए मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ आज मैनपुरी पहुंच रहे हैं। सीएम योगी यहां जनसभा को संबोधित करने के साथ ही एक रैली और रोड शो भी करेंगे। उनके कार्यक्रम को देखते हुए शिक्षा विभाग ने जिले भर में सभी स्कूलों को बंद रखने के आदेश दिए हैं। आइए जानते हैं कि आखिर ऐसा फरमान क्यों जारी किया गया। सीएम योगी की रैली को देखते हुए शिक्षा विभाग ने जिले के 12वीं तक के सभी स्कूलों को बंद रखने का फरमान जारी किया है। आदेश में कहा गया है कि सीएम योगी की लोकसभा उपचुनाव के लिए 2 दिसंबर को रैली प्रस्तावित है। मुख्यमंत्री की रैली में भारी यातायात होने की संभावना के चलते छात्रों और उनके अभिभावकों को अत्यंत असुविधा हो सकती है। ऐसे में बच्चों की सुविधा को ध्यान में रखते हुए 1 से कक्षा 12वीं तक के सभी स्कूल 2 दिसंबर को बंद रखे जाएं। मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ के मैनपुरी पहुंचने की खबर मात्र से ही चुनावी सरगर्मी बढ़ गई है। बीजेपी कार्यकर्ता काफी जोश में है। पार्टी पूरे लोकसभा क्षेत्र को बैनर पोस्टर से पाट चुकी है। लोगों को अधिक से अधिक संख्या में मुख्यमंत्री को सुनने के लिए जनसभा में पहुंचने की अपील की जा रही है। वहीं उनकी रैली में भी शामिल होने के लिए अधिक से अधिक लोगों को मुख्यालय ले जाने की कोशिश हो रही है। सपा संरक्षक मुलायम सिंह यादव के निधन से खाली हुई मैनपुरी लोकसभा सीट पर 5 दिसंबर को मतदान होना है। इस सीट पर समाजवादी पार्टी ने akhilesh yadav की पत्नी dimple yadav को मैदान में उतारा है, तो वहीं बीजेपी ने इस उपचुनाव में raghuraj shakya को अपना उम्मीदवार बनाया है।